नमस्कार दोस्तों, राजस्थान में पशु परिचर भर्ती के लिए हम देख रहे हैं सामान्य विज्ञान। सबसे पहले आप सभी साथियों को फिर से बता देता हूं कि विज्ञान के 15 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और 15 के 15 क्वेश्चन हमें करने हैं दोस्तों सही। हमारा टारगेट है कि इस बार एग्जाम में 150 में से 135 प्लस क्वेश्चन हम सही करें, क्योंकि काफ़ी कंपटीशन एग्जाम के अंदर रहने वाला है दोस्तों। विज्ञान की क्लास नंबर तीन और टॉपिक हमारा रहेगा भौतिक एवं रासायनिक अभिक्रियाएं। भौतिक एवं रासायनिक अभिक्रियाएं दोस्तों, कक्षा छह से लेकर कक्षा दस तक की जो विज्ञान की किताब चलती है उसके आधार पर उनका निचोड़ इस क्लास के अंदर देखने को मिलेगा। ये मान के चलिए कि अगर आप प्रत्येक क्लास को अटेंड करते हैं, क्योंकि निःशुल्क क्लासें यूट्यूब के माध्यम से उपलब्ध करवाई जा रही है आपको, तो ये मान के चलिए कि आपकी सीट है जो पक्की है दोस्तों। Complete notes Kuchaman online classes app है, उसके स्टोर में आपको मिल जाएंगी और अदर जानकारी के लिए इंस्टाग्राम दे रखा है दोस्तों। तो एक बार सभी साथी जो हमारे साथ जुड़े हैं, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुरू करते हैं आज की इस बेहतरीन क्लास को दोस्तों। हम भौतिक एवं रासायनिक अभिक्रियाएं काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है और काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहां से आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए एक एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों। भौतिक एवं रासायनिक अभिक्रियाएं टॉपिक का नाम यह है। सबसे पहले मैं बात करूंगा, वो बात करूंगा अवस्था को लेकर। परिवर्तन कैसे होगा, परिवर्तन कैसे होगा किसी पदार्थ का किसी और में बदलना, यानी कि उसकी अवस्था में परिवर्तन होना। तो चलिए, बेहतरीन नोट्स है दोस्तों, बेहतरीन नोट्स है, एक बार पढ़ लो, याद होंगे आपको ये। एक पदार्थ के दूसरे पदार्थ में बदलने पर या एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन के कारण ही नए पदार्थ का निर्माण होता है। और भौतिक और रासायनिक अभिक्रियाओं में क्या होता है, नए पदार्थ का निर्माण ही तो होता है। जैसे हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों, पदार्थ में होने वाले परिवर्तनों को दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक होते हैं भौतिक परिवर्तन, दूसरे होते हैं रासायनिक परिवर्तन। अब भौतिक परिवर्तन क्या होते हैं, रासायनिक परिवर्तन क्या होते हैं, तो देखिए एक एक चीज को समझिए। सबसे पहले आप समझिए भौतिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन छोटा सा मैटर है, लेकिन रासायनिक परिवर्तन काफी बड़ा मैटर रहेगा। एक ही क्लास में कंप्लीट आज अध्ययन करेंगे इस टॉपिक का। पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें उनकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है। जैसे नमक है, नमक इसको पानी में डाल के पानी को हिलाएंगे तो नमक क्या जो है ठोस में रहेगा बाद में? नहीं, पिघल जाएगा। तो यह भौतिक अवस्था में परिवर्तन होना है दोस्तों। किंतु पदार्थों के रासायनिक संगठन एवं रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगर आपने नमक को पानी में मिलाकर घोल दिया है, अगर उसको गर्म करोगे तो वापस नमक उसी में आ जाएगा। वो जैसा उसका स्वाद है वैसा का वैसा स्वाद रहेगा और वैसा का वैसा आकार ले लेगा। समझ गए? इसे ही भौतिक परिवर्तन कहते हैं। जैसे सोने का पिघलना भौतिक परिवर्तन है, कांच का टूटना भौतिक परिवर्तन है, शक्कर का पानी में घुलना भौतिक परिवर्तन है, लोहे का चुंबक में बदलना भौतिक परिवर्तन है, संघनन विधियां हैं, आसवन है, ऊर्ध्वपातन है, ये सभी भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। समझ गए? ये होता है भौतिक परिवर्तन। अब दो चीज है आपके सामने, एक तो अगर आप नोट्स है बनाना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लेकर आराम से बना लेना। अगर आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही Kuchaman Online Classes ऐप से नोट्स है वो प्राप्त कर लीजिए। अब देखिए भौतिक परिवर्तन के गुणों की हम बात करते हैं। भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुणों जैसे आयतन, अवस्था, ताप, घनत्व, रंग आदि में परिवर्तन होता है दोस्तों। पदार्थ के रासायनिक संगठन तथा रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसा मूल पदार्थ है वैसा का वैसा रहता है वो, ये नहीं है कि वो बदल जाता है, उसमें अवस्था बदल सकती है, उसका आयतन, ताप, रंग, घनत्व ये बदलते हैं। भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है, यह परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है और यह परिवर्तन अस्थायी होता है, स्थायी परिवर्तन ये नहीं होता है। समझ गए? तो ये होते हैं भौतिक गुण के प्रमुख, भौतिक परिवर्तन के प्रमुख गुण दोस्तों। आगे है हमारा दूसरा परिवर्तन जिसे हम कहते हैं रासायनिक परिवर्तन। यहां से शुरू होके काफी लंबा चलेगा, ध्यान से पढ़ना है। पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें नया पदार्थ प्राप्त होता है, जिसमें हमें कुछ नया मिल जाए, जैसे two M G plus O two, इसकी अगर हम अभिक्रिया करवाएंगे तो टू एम जी ओ, ये एक नया ही पदार्थ बन गया है। यह होता है रासायनिक परिवर्तन। जो रासायनिक संगठन तथा रासायनिक गुणों में मूल पदार्थ से पूर्णतः भिन्न होता है वो ही रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे कोयले को जला दीजिए, राख बन जाती है। लोहे पर जंग लग गया, क्या वापस लोहा बना सकते हो? जंग लगे, जंग लग के खराब हो गया, नहीं बना सकते। दूध से दही बनाना, दूध से आप दही बना सकते हो, दही से वापस दूध बना सकते हो क्या? नहीं बना सकते। अवक्षेपण क्रियाएं हैं, दहन क्रियाएं हैं, किण्वन क्रियाएं हैं, ये रासायनिक परिवर्तन के अंदर आते हैं। तो जो भी क्रियाएं जिनसे हम वापस उस पदार्थ को नहीं प्राप्त कर सकते वो रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं दोस्तों।
अब आगे देखिए रासायनिक परिवर्तन के गुण क्या क्या है दोस्तों। रासायनिक परिवर्तन से जो नए पदार्थ बनते हैं वे मूल पदार्थ से रासायनिक गुणों तथा संगठन में भिन्न होते हैं, यानी अलग होते हैं दोस्तों। यह परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होता है, यह परिवर्तन स्थायी होता है। भौतिक परिवर्तन तो स्थायी होते हैं, नमक को पानी में घोलेंगे, अगर पानी को गर्म करेंगे तो वापस नमक प्राप्त कर लेंगे, इस क्रिया में हम प्राप्त नहीं कर सकते। इस परिवर्तन में पदार्थों के भौतिक व रासायनिक गुण बदल जाते हैं, भौतिक गुण भी बदलते हैं रासा और रासायनिक गुण भी बदल जाते हैं, यह होते हैं। तो जो है हम परिवर्तन अभिक्रियाएं पढ़ रहे हैं, दो प्रकार के परिवर्तन पदार्थों में होते हैं, पहला भौतिक और दूसरा रासायनिक। अब देखिए हम यहां पे पढ़ रहे हैं रासायनिक परिवर्तन, उसमें एक नाम आया रासायनिक समीकरण। क्या होता है ये रासायनिक समीकरण? रासायनिक अभिक्रिया में पदार्थों को अणुसूत्रों एवं प्रतीकों की सहायता से प्रदर्शित किया जाता है, उसे ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे मैंने अभी बताया था ना, क्या बताया था याद है? Two M G plus O two बराबर टू एम जी ओ। ये एक रासायनिक समीकरण है दोस्तों। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक या क्रियाकारक एवं अभिक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले पदार्थ उत्पाद कहलाते हैं। तो यहां पे जो टू एम जी व ओ टू है ना, ये तो इनको आप अभिकारक या क्रियाकारक बोल सकते हैं। और जो यहां पे टू एम जी ओ प्राप्त हुआ है आपको, इसको आप क्या बोलोगे? उत्पाद बोलोगे दोस्तों। किसी रासायनिक समीकरण में क्रियाकारक तीर के निशान के बाईं तरफ, तो देखिए ये तीर का निशान दिखाई दे रहा है आपको, इस तीर के निशान के बाईं तरफ तो ये क्रियाकारक है, तथा उत्पाद दाईं तरफ लिखे जाते हैं, तो ये देखिए दाईं तरफ, और तीर का चिन्ह अभिक्रिया की दिशा, यानी कि ये दोनों जो अभी अभिकारक है ये मिलकर तीर का निशान, यानी कि ये दोनों मिलेंगे तो उत्पाद का निर्माण होगा। किसी रासायनिक अभिक्रिया में प्रयुक्त उत्प्रेरक तीर के निशान के ऊपर लिखा जाता है। जो भी उत्प्रेरक काम में लेंगे, जो रासायनिक क्रिया की गति को बढ़ा देते हैं, कम कर देते हैं, तो जो भी उत्प्रेरक काम में लेंगे वो यहां पर लिखा जाएगा, यहां पर तीर के निशान के ऊपर लिखा जाता है दोस्तों। तो रासायनिक समीकरण क्या होता है समझ में आ गया। अब देखिए रासायनिक समीकरण एक संतुलित भी होता है, एक असंतुलित भी होता है, इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, संतुलित रासायनिक समीकरण। जब किसी रासायनिक समीकरण के दोनों पक्षों में अभिकारक व उत्पाद के परमाणुओं की संख्या समान होती है तो संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाती है। जितने, ये तीर का निशान है ना, जितने अगर इधर चार परमाणु है और इधर भी वही चार परमाणु आपको मिल रहे हैं तो ये संतुलित समीकरण होगा। असंतुलित समीकरण, यदि किसी रासायनिक समीकरण के दोनों पक्षों के तत्वों के परमाणु की संख्या, जो भी यहाँ पे तत्व है चार प्लस चार, इधर चार प्लस चार, यह अलग तत्व है, ये मान लीजिए नाइट्रोजन, ये ऑक्सीजन, यहाँ पे जो नए बन रहे हैं इनमें बराबर परमाणु है, यहाँ पर नाइट्रोजन में चार है, ऑक्सीजन में चार चार परमाणु है, तो यहाँ पर जो नया उत्पाद बना उसमें भी चार चार परमाणु है, एक तरीका है ये। अब क्या होता है कि दोनों पक्षों के जो तत्व है उनमें के परमाणु की संख्या असमान हो तो ऐसे समीकरण असंतुलित रासायनिक समीकरण या कंकाली रासायनिक समीकरण कहलाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि उधर चार प्लस चार आठ परमाणु है और इधर चार प्लस दो छह ही परमाणु है, तो ये क्या हो जाएगा, असंतुलित रासायनिक समीकरण हो जाएगा दोस्तों। समझ गए? अब देखिए आगे, रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण। रासायनिक अभिक्रिया जो हमारा टॉपिक है ना, वही चीज। रासायनिक अभिक्रिया के प्रमुख लक्षण है गैस का निकलना, अवक्षेप बनना, ताप व रंग परिवर्तन होना और अवस्था परिवर्तन। जब भी एक रासायनिक अभिक्रिया होगी तो वहां पर ये चीजें आपको इनमें से एक दो तीन चारों की चारों सभी चीजें या एक दो तीन कोई कितनी भी चीजें आपको वहां पर देखने को मिलेगी। गैस भी निकल सकती है, ताप भी बढ़ सकता है, रंग भी बदल सकता है, उसकी अवस्था भी परिवर्तन हो सकती है, उसका अवक्षेप भी हो सकता है। तो ये रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण होते हैं, ये चीजें वहां पर आपको देखने को मिलती है दोस्तों। अब जो टॉपिक है वो आपका बेहतरीन टॉपिक यहां से शुरू होगा और यहीं से आपको ध्यान के साथ लगाकर इस चीज को पढ़ना है दोस्तों। रासायनिक अभिक्रिया क्या है? रासायनिक अभिक्रिया तो देखिए, किसी पदार्थ में रासायनिक परिवर्तन होने को ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे यहां पे समझ लीजिए, यहां पे परिवर्तन हो रहा है Mg का ऑक्सीजन के साथ MgO, कुछ परिवर्तन हुआ, सॉलिड गैस, और यहां पे जो प्राप्त हुआ है उत्पाद हमें मिला है वो सॉलिड है। आया समझ में ये चीज। रासायनिक क्रिया द्वारा जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ में बदलता है तो उसके रासायनिक संगठन व रासायनिक गुण मूल पदार्थ से भिन्न हो जाते हैं, किंतु पदार्थों के कुल द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होता। ये दो जितने द्रव्यमान के हैं ना, उतना का उतना ये द्रव्यमान का रहेगा भी, इसमें द्रव्यमान में कोई परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठोस से गैस, गैस से द्रव, ये कुछ भी बन सकते हैं, ताप अलग-अलग मिल सकता है। इनका जिस एमजी का जो लक्षण है जो रंग है वो यहाँ पे एमजीओ जो आपको नया प्राप्त होगा उसके अंदर प्राप्त नहीं होगा। यह भी एक इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। एक एक चीज, एक एक चीज आपके काम में आएगी दोस्तों, समझ गए। इसलिए हर एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ना है, हर एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों, समझ गए। तो मैग्नीशियम और यहां पे ऑक्सीजन का हो रहा है, एमजी मैग्नीशियम का प्रतीक होता है, यह भी याद रखना है। इसके लिए मैं एक अलग से ऐसी क्लास लेकर आऊंगा जिससे कंप्लीट आपको तैयारी है वो हो जाए, आपको कोई दिक्कत है, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है वो ना हो दोस्तों, समझ गए। इसलिए प्रत्येक क्लास अटेंड करनी होगी। तो मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण हो रहा है यहां पे, समझ गए। अब देखिए ये तो सॉलिड है, ये गैस है, लेकिन जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, वापस सॉलिड ही बन रहा है। तो अवस्था परिवर्तन हुआ, हुआ ना। अभिकारकों के संयोग करने, बंध के बनने व टूटने, अभिक्रिया की प्रकृति एवं वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रियाएं विभिन्न प्रकार की होती है। जैसे संयोजन अभिक्रिया यानी योगात्मक अभिक्रिया होती है, विस्थापन अभिक्रिया होती है, द्विविस्थापन अभिक्रिया होती है, अपघटनीय अभिक्रिया होती है, समझ गए। तो चलिए सबसे पहले जो रासायनिक अभिक्रिया के अंदर पहली अभिक्रिया आ रही है आपकी, वो आ रही है संयोजन अभिक्रिया या योगात्मक अभिक्रिया के नाम से जिसको हम जान सकते हैं दोस्तों। चलिए समझिए, यहां पे दो या दो से अधिक पदार्थों, तत्व हो या यौगिक हो, के संयोग से एक नए पदार्थ का बनना संयोजन या योगशील अभिक्रिया कहलाती है। जैसे एक तो ये रहा, एक ये रहा, और देखिए ये एक नया पदार्थ बन गया। ए प्लस बी, जब दो तत्व है, दो यौगिक मिलते हैं तो एक नया तत्व यौगिक बन जाता है ए बी। अब देखिए इसके अंदर दो प्रकार से होते हैं, अकार्बनिक संयोजन अभिक्रिया भी होती है और कार्बनिक संयोजन अभिक्रिया भी होती है। सबसे पहले अकार्बनिक संयोजन अभिक्रिया, इसके अंदर क्या होता है तो देखिए वही उदाहरण जो इतनी देर में दे रहा था, two M G magnesium plus oxygen का जब होगा तो नया मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया यहाँ पे। तो यहां पे संयोग हो रहा है, दोनों जुड़ रहे हैं, दोनों जुड़ रहे हैं। N H three plus H C L, N H four C L, N H four C L, तो यहां पर भी दोनों के दोनों एन एच थ्री व एच सी एल क्या कर रहे हैं, जुड़ रहे हैं। एन एच थ्री व एच सी एल दोनों के दोनों जुड़ रहे हैं। इसलिए जो भी क्लास में जानकारी दी जा रही है उसको ध्यान से देखते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों, समझ गए यहां पे।
एक एक जानकारी। पहले बता दो एन एस थ्री को हम हिंदी में क्या कहते हैं? एन एस थ्री को हम हिंदी में क्या कहते हैं बताइए जल्दी से। सभी साथियों को बताना है एन एस थ्री को हिंदी में क्या कहते हैं, तैयारी भी साथ में करते रहेंगे। एन एस थ्री को हिंदी में क्या कहते हैं बताइए जल्दी से। Ammonia, N S three ammonia, H C L hydrochloric अम्ल, समझ गए ना। तो ये तो होता है एक कार्बनिक संयोजन। दूसरा होता है कार्बनिक संयोजन, कार्बनिक संयोजन अभिक्रिया, जैसे एथिन है सी एच टू, देखिए इसको मैं यहां पे नहीं है, C H two double bond के साथ वापस C H two plus H H बना क्या, C H three C H three double bond के साथ। तो एथिन के साथ हाइड्रोजन एथेन का निर्माण कर रही है, एथिन के साथ हाइड्रोजन जब मिलेगी तो एथेन का निर्माण होगा, जो यहां पे दोनों के दोनों प्लस चिन्ह से जुड़ के क्या कर रहे हैं, योगात्मक संयोजन कर रहे हैं दोस्तों। आगे चलिए, आगे देखिए योगात्मक अभिक्रिया के अंदर देखिए बहुत प्यारे नोट्स बनाए हैं मैंने। कैल्शियम ऑक्साइड ये रहा, जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना का निर्माण करता है। देखिए ये रहा कैल्शियम ऑक्साइड, ये रहा जल, दोनों कर रहे हैं क्रिया, यहाँ पे योगात्मक क्रिया है, और जो उत्पाद मिल रहा है C A O H two calcium hydroxide, जिसको हम बुझा चूना कहते हैं, इसी को कहा जाता है बुझा हुआ चूना। सूत्र आपको, प्रतीक आपको याद रखना है दोस्तों। इस बुझे हुए चूने का प्रयोग दीवारों की सफेदी करने के लिए किया जाता है। बुझा हुआ चूना वायुमंडल की सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करके दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट की पतली परत बनाता है, जिसे सफेदी में चमक उत्पन्न होती है। समझ गए। संगमरमर का रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री होता है। अब देखिए संगमरमर बना कैसे, सी ए ओ एच टू का कार्बन डाइऑक्साइड से जब अभिक्रिया करवाई जाती है तो संगमरमर C A C O three plus H two यानी जल बनता है दोस्तों। तो यहां पे ये आपके संगमरमर का सूत्र है, संगमरमर का प्रतीक सूत्र बोल सकते हो आप इसको। यह हो गई आपकी योगात्मक अभिक्रिया। दूसरे प्रकार की जो अभिक्रिया होती है वो है विस्थापन अभिक्रिया। किसी यौगिक में उपस्थित परमाणु अथवा समूह के स्थान पर किसी दूसरे परमाणु या समूह का आना विस्थापन कहलाता है। जैसे उदाहरण से समझेंगे, और इस क्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। कैसे? देखिए, एक जो तत्व है ना हमारा वो ए बी है, दूसरा है आपका सी, एक तो ए बी और दूसरा है आपका सी दोस्तों, समझ गए यहां से। अब क्या हुआ कि ए और सी तो मिल गए जब इनकी अभिक्रिया हमने करवाई, तो देखिए ये ए और सी तो मिल गए और बी यहां से निकलकर साइड में हो गया, तो यहां पे बी का विस्थापन हो गया है, यहां पर सी का विस्थापन हो गया है। यही विस्थापन अभिक्रिया है। विस्थापन अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील तत्व है, कम क्रियाशील तत्वों को विस्थापित कर देते हैं। यहां पे बात क्या हो रही है कि जो आपका यहां पे सी है ना, सी ये अधिक क्रियाशील है, और जो बी है ना बी ये कम क्रियाशील है। ये तो क्या है, अधिक क्रियाशील है, और ये क्या है, कम क्रियाशील है। तो सी तो आकर एक के साथ जुड़ गया और बी को साइड में निकाल दिया। जैसे C U S O four plus Z N. एक एक चीज याद रखना दोस्तों, यह ना हो कि कोई चीज आप भूल जाओ, एक एक चीज है उसको ध्यान से समझना है, जिससे ही तैयारी है वो बेहतरीन होगी दोस्तों, समझ गए। एक एक चीज, जेड एन मतलब जस्ता, देखिए ये चीजें आपको याद रखनी है, जेड एन ये प्रतीक जस्ते का होता है। अब देखिए सी यू एस ओ फोर का जिंक यानी सॉरी जस्ता के साथ हम अभिक्रिया करवा रहे हैं, तो क्या होगा, क्या होगा दोस्तों बताइए, वही चीज आपको बतानी है। देखिए आराम से, जो सी यू है ना ये तो कम क्रियाशील है इसलिए बाहर चला गया, और जो जेड एन जस्ता है ना ये अधिक क्रियाशील होता है, ये एसओ फोर के साथ क्रिया कर लेता है, समझ गए। अब देखिए यह होती है विस्थापन, क्योंकि देखिए जेड एन का विस्थापन हो गया, सी यू का विस्थापन यहां पर हो गया दोस्तों। अब चलिए एक जानकारी यहां से, जो ये सी यू एस ओ फोर है ना, जो साथी नोट्स बना रहे हैं ना उनके लिए जानकारी, इसको क्या कहते हैं, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट, नीला थोथा, नीला थोथा का सूत्र पूछ लिया तो क्या करोगे, नीला थोथा कहते हैं इसको, नीला थोथा के नाम से इसको जानते हैं दोस्तों। ये जानकारी, एक एक जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्तों, समझ गए, एक एक जानकारी। आगे क्या है, zinc sulphate, Z N S O four zinc sulphate. आगे चलिए, यह हो गई विस्थापन अभिक्रिया। अगली जो अभिक्रिया है वो है द्विविस्थापन अभिक्रिया। इसको समझना दोस्तों, रासायनिक परिवर्तन में जब दो अभिकारकों के मूलकों में परस्पर विनिमय से दो नए यौगिकों का निर्माण होता है तो इस प्रकार इस क्रिया को द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। विस्थापन अभिक्रिया के अंदर हमने देखा कि एक ही परमाणु इधर से उधर हो रहा था, यहां पर दोनों परमाणु होंगे। देखिए A B plus C D, तो ए प्लस डी और बी प्लस सी, दो बार विस्थापन हो रहा है दोस्तों। यह दो आयनों का विस्थापन हुआ है, इसलिए इस क्रिया को द्विविस्थापन कहते हैं। द्विविस्था द्विविस्थापन अभिक्रियाओं के अधिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है। Sodium sulphate N A two S O four की बेरियम क्लोराइड B S C L two से अभिक्रिया कराने पर श्वेत रंग के जल में अविलेय पदार्थ बेरियम सल्फेट बी एस ओ पर B A S O four barium sulphate अवक्षेपित होता है और इस अभिक्रिया को अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। Sodium sulphate N A two S O four, barium chloride B S C L two, बना क्या? Barium sulphate. आ गया समझ में? यह चीज है दोस्तों, यह है द्विविस्थापन, यह है द्विविस्थापन, दो आयनों का विस्थापन। आगे है अपघटनीय अभिक्रिया। अपघटनीय अभिक्रिया, अपघटन भी होता है अभिक्रिया में। अपघटन का अर्थ होता है टूटना। जब कोई यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक सरल पदार्थों का निर्माण करता है तो इस अभिक्रिया को अपघटनीय अभिक्रिया कहते हैं। जैसे योगात्मक के अंदर ए प्लस बी मिलकर ए बी का निर्माण कर रहे थे, अपघटन में ए बी है ये टूटेगा ए और बी के अंदर। दोस्तों पदार्थों के अपघटन के लिए ऊर्जा ताप, ऊर्जा है वो ताप, विद्युत व प्रकाश आदि के रूप में दी जाती है। अपघटन के लिए ऊर्जा चाहिए होगी, वो कैसे भी मिल सकती है। अब देखिए अपघटन तीन प्रकार का होता है। पहला है ताप अपघटन, ताप के द्वारा। किसके द्वारा? पहला है ताप के द्वारा अपघटन। जब किसी पदार्थ को गर्म किया जाता है तो वह उष्मा अवशोषित कर अपघटित हो जाता है। यानी कि यह जो पदार्थ दिया ना लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट, इसको हमने क्या कर दिया, ताप दे दिया, यह उत्प्रेरक की भूमिका में। तो यह अलग-अलग पदार्थों में टूट जाएगा और यही है तापीय अपघटन, जिसमें देखिए टू पी बी ओ, ये कुछ नहीं है यहाँ पे, two P B O lead oxide, आगे है four N O two nitrogen dioxide और ओ टू यानी ऑक्सीजन। तो अपघटन, अपघटन यानी अपघटन पदार्थ का यहां पर होता है दोस्तों। आ गया समझ में? पहला ताप अपघटन, दूसरा है आपका विद्युत अपघटन और तीसरा है प्रकाश अपघटन। तो देखिए विद्युत अपघटन, जब किसी पदार्थ की गलित या द्रव अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो वह सरल अणुओं में टूट जाता है और इस अभिक्रिया को विद्युत अपघटन कहते हैं। NaCl के अंदर हमने क्या किया, NaCl के अंदर हमने क्या किया, विद्युत प्रवाह किया है। यहां पे देखिए विद्युत का प्रवाह किया, तीर के निशान के ऊपर लिखना है विद्युत प्रवाह।
तो two N A plus C L two के अंदर ये विभक्त हो गया, सोडियम और क्लोराइड में विभक्त हो गया। प्रकाश के द्वारा अपघटन वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक सौर प्रकाश विकिरणों को अवशोषित कर सरल अणु में अपघटित हो जाता है, इसे प्रकाश अपघटन कहलाती है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में silver chloride AgCl, silver chloride AgCl, silver का प्रतीक होता है Ag कल और क्लोरीन का Cl, का वियोजन सिल्वर व क्लोरीन में होता है तथा सिल्वर क्लोराइड का रंग धूसर हो जाता है। सूर्य प्रकाश की स्थिति, यानी यहां पे लिखना है सूर्य प्रकाश उत्प्रेरक की भूमिका निभा रहा है। तो क्या हुआ यहां पे, यहां पे क्या हुआ, two A G C L, two A G plus C L two, two A G plus C L two, ये हो गया प्रकाश के द्वारा अपघटन। तो ये जो हमारी रासायनिक अभिक्रियाएं हैं वो अलग-अलग प्रकार से होती है, वो सभी आ गई। अब दो चीजें आपने बहुत पढ़ी होगी, एक तो ऊष्मा सेपी और एक ऊष्मा शोषी। एक तो ऊष्मा का त्याग करने वाली, एक ऊष्मा को लेने वाली अभिक्रियाएं। तो चलिए दोस्तों, ऊष्मा सेपी अभिक्रिया, थोड़ा ध्यान से इसको देखना है। यहां से देखिए, ऊष्मा सेपी व ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक के अणु में उपस्थित परमाणुओं के मध्य बंध टूटते हैं तथा उत्पादों में परमाणु के मध्य नए बंध बनते हैं। जो अभिकारक है, ये तीर के निशान, अभिकारक यहाँ ये तीर के निशान वाले पहले, इनके मध्य तो बंध टूटे हैं और जो उत्पाद बना है यहाँ पे तो बंध बना है। फलस्वरूप उत्पादों की कुल ऊर्जा अभिकारकों की कुल ऊर्जा से कम या अधिक होती है। तो इनकी ऊर्जा और इनकी ऊर्जा में परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। तो मतलब या तो ऊर्जा उन्होंने ली है या उन्होंने ऊर्जा का त्याग कर दिया है। इस आधार पर दो प्रकार की होती है। पहली है आपकी ऊष्मा शोषी, सॉरी ऊष्मा सेपी अभिक्रिया। ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें ऊष्मा उत्सर्जित होती है, जिनमें ऊष्मा बाहर निकलती है, ऊष्मा सेपी अभिक्रियाएं कहलाती है। देखिए इसमें उत्पाद की कुल ऊर्जा अभिकारकों की कुल ऊर्जा से अधिक होती है। जो उत्पाद की कुल ऊर्जा होती है ना, ये, ये अभिकारकों की, इनकी ऊर्जा है, इससे ज्यादा होगी, तो ऊष्मा क्या हो जाएगी, अपने आप उत्सर्जित हो जाएगी। N two plus three H two, two N H three plus तिरानवे दशमलव तीन तीन जो है कैलियम जूल, यानी ऊष्मा है वो निकली है। N O H plus H C L में N A C L plus H two plus सात में ऊष्मा निकलती है। श्वसन क्रिया, प्राकृतिक गैस का दहन, उदासीकरण अभिक्रिया ऊष्मा सेपी अभिक्रिया के उदाहरण है। ऊष्मा सेपी जहां पर ऊष्मा का त्याग किया जाता है, जहां पर ऊष्मा का त्याग किया जाता है दोस्तों। दूसरी है आपकी ऊष्माशोषी अभिक्रिया। वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है, ऊष्मा ली जाती है, ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहलाती है। जब उत्पाद की कुल ऊर्जा अधिकारकों की कुल ऊर्जा से कम होती है तो ऊष्मा अवशोषित होती है। N two plus O two, two N O minus एक सौ अस्सी जो जूल यहाँ पे ऊष्मा ली गई, किलो जूल जो ऊष्मा ली गई है, समझिए यहाँ पे यह ऊष्मा उत्पाद ने ग्रहण की है, मतलब शोषी है। पाचन क्रिया ऊष्मा शोषी अभिक्रिया का ही उदाहरण है होता है दोस्तों। आ गया समझ में? अब ऑक्सीकरण और अपचयन आपने पढ़ा होगा, ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन के साथ क्रिया, तो ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रियाएं ये क्या होती है इनको देखिए। सबसे पहले ऑक्सीकरण अभिक्रिया की ओर हम चलते हैं। ऑक्सीकरण अभिक्रिया, ऑक्सीकरण वह रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व से सहयोग, या तो ऑक्सीजन से कर लेगा या ऋण विद्युतीय जो तत्व है उससे सहयोग करेगा दोस्तों, अथवा हाइड्रोजन या धन विद्युतीय तत्व का त्याग करते हैं। जहां पर ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व है उनसे संयोग हो रहा है ना, तो वो ऑक्सीकरण अभिक्रिया होगी, वहां पर हाइड्रोजन या धन विद्युतीय तत्वों का त्याग होगा। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ का ऑक्सीजन के साथ संयोग होता है, जैसे C plus O two, carbon का ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ हो रहा है मतलब ऑक्सीकरण है दोस्तों, समझ गए। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ का ऋण विद्युतीय तत्व से संयोग होता है, A P plus C L two, chlorine, ऋण विद्युतीय तत्व संयोग हो रहा है, ऋण विद्युतीय तत्व है या ऑक्सीजन से संयोग हो रहा है, वो ऑक्सीकरण अभिक्रिया होगी दोस्तों। अभी और भी है इसमें, इसके अलावा एक तो ऑक्सीजन हो गया, एक ऋण विद्युतीय तत्व हो गया, एक है वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ में हाइड्रोजन की कमी हो, हाइड्रोजन का त्याग किया जाता हो, जैसे देखिए H two S, H two plus S, तो यहां पे एच टू का त्याग किया गया, C H three C H two O H ethyl alcohol, यहां पर भी हाइड्रोजन का त्याग हो रहा है, एसिटल्डिहाइड बन रहा है C H three C H O और हाइड्रोजन का त्याग हो रहा है। तो देखिए ऑक्सीजन के साथ प्लस हो, जो नेगेटिव हो उनके साथ प्लस हो, और जो आपके हाइड्रोजन है इसके साथ इसकी कमी की जाए, ये तीन आपको जहां पर भी मिले ना इसी स्थिति, ये ऋण विद्युतीय है, ये जो चिन्ह बनाया मैंने ऋण विद्युतीय चिन्ह, ऊपर वाला ऑक्सीजन का है O2, हाइड्रोजन और ऋण विद्युतीय, ऑक्सीजन और ऋण विद्युतीय तत्वों के साथ संयोग हो रहा है, जबकि हाइड्रोजन के साथ क्या हो रहा है, संयोग नहीं हो रहा है, त्याग किया जा रहा है, तो वहां पर ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहलाती है दोस्तों। दूसरी आती है आपकी अपचयन अभिक्रिया। ये क्या होती है इसको भी समझिए दोस्तों। अपचयन अभिक्रिया, अपचयन वह रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें हाइड्रोजन परमाणु या धन विद्युतीय तत्वों का संयोग होता है, या तो हाइड्रोजन के साथ या प्लस के साथ, तो क्या होगा, संयोग होगा, और ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व है उनके साथ क्या होगा, अलग इनको छोड़ा जाएगा, वियोग होगा। अथवा ऑक्सीजन परमाणु या ऋण विद्युतीय तत्व का क्या किया जाता है, त्याग होता है, वो अपचयन अभिक्रियाएं होती है दोस्तों। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ का हाइड्रोजन से संयोग होता है, H two plus L two two H C L, तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन का क्या हो रहा है, संयोग हो रहा है। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें पदार्थ का धन विद्युतीय तत्व से संयोग होता है, C L two plus M G, M G धन विद्युतीय है, M G C L two, तो यहां पे हाइड्रोजन आ गया, यहां पे धन विद्युतीय तत्व आ गया। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ से ऑक्सीजन की कमी हो, ऑक्सीजन को बाहर फेंका जा रहा है, M G O plus M G plus O two, तो यहां पे ऑक्सीजन को बाहर फेंका हो जा रहा है, मतलब अपचयन क्रिया है दोस्तों, समझे। इसके अलावा, इसके अलावा यहां पे देखिए, और वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ से ऋण विद्युतीय तत्व की कमी हो, जैसे A P S, A P plus S, A P ऋण विद्युत तत्व, तो यह होती है ऑक्सीकरण व अपचयन अभिक्रियाएं। आगे नाम आया रेडोक्स अपोपचय अभिक्रिया, रेडोक्स, रेडोक्स या अपोपचय अभिक्रिया, इसको समझ लेना थोड़ा सा। सामान्यतः ऑक्सीकरण तथा अपचयन की अभिक्रियाएं साथ साथ चलती है, क्योंकि रासायनिक अभिक्रिया में एक पदार्थ का अणु, परमाणु या आयन इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो दूसरे पदार्थ का अणु, परमाणु या आयन इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है दोस्तों। इस प्रकार का एक का ऑक्सीकरण होता है तो दूसरे पदार्थ का अपचयन होता है। अतः इन अभिक्रियाओं को रेडोक्स अपोपचय अभिक्रिया के नाम से, रेडोक्स रिएक्शन के नाम से जाना जाता है। अब इस चीज को समझने का यहां पे प्रयास कीजिए। देखिए Z N S O four, यहां पे क्या हो रहा है आपका, यहां पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, हो रहा है ना, यहां पे ऑक्सीकरण हो रहा है। जबकि C U S O four में से सी यू निकाला जा रहा है, यहां पे क्या हो रहा है, अपचयन, नेगेटिव ऋण विद्युत तत्व का त्याग हो रहा है, तो यहां पे अपचयन। ये दोनों क्रियाएं साथ होती है तो उसे कहा जाता है रेडोक्स अभिक्रिया।
समझ गए? आगे चलिए। अभिकारक व अपचायक। वह पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, वह पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है अथवा जिसका अपचयन होता है, ऑक्सीकारक कहलाता है। अपचायक कौन होता है? वह पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन को त्यागता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाला, इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर लेने वाला वो तो होगा ऑक्सीकारक, और इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंकने वाला अपचायक, या जिसका ऑक्सीकरण होता है वो अपचायक कहलाता है दोस्तों। आ गया समझ में? यह है इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्वेश्चन आंसर भी देखेंगे, ये नहीं है कि आपके सामने क्वेश्चन नहीं आएंगे, क्वेश्चन आंसर बेहतरीन तरीके के साथ आपके सामने उपलब्ध रहेंगे। आगे आ रही है मंद एवं तीव्र अभिक्रियाएं। यह किससे होती है? उत्प्रेरक की स्थिति में होती है। कोई तो जल्दी हो जाती है और कुछ में वर्षों भी लग जाते हैं अभिक्रिया के अंदर। तो देखिए, कुछ रासायनिक अभिक्रियाएं इतनी तीव्र गति से होती है कि उनके वेग को आसानी से मापा भी नहीं जा सकता। समझ गए? तीव्र अभिक्रियाएं आयनों के मध्य होती है। कुछ अभिक्रियाओं को पूर्ण होने में मिनटों, घंटों, दिनों या कभी-कभी वर्षों लग जाते हैं। इन्हें मंद अभिक्रियाएं कहते हैं। तो जो काफी तीव्र गति से हो, जिसको हम समय भी ना माप सके, वो तो होती है तीव्र गति, तीव्र अभिक्रियाएं। और जो समय लगाती है, जिसे हम समय माप सकते हैं, उन्हें कहते हैं मंद अभिक्रियाएं। लोहे पर जंग लगना मंद अभिक्रिया का उदाहरण है। तो अम्लसार उदासीकरण अभिक्रिया 10 की घात माइनस दस सेकंड यानी तीव्र गति की अभिक्रिया होती है दोस्तों। आ गया समझ में? अब चलो आगे, आगे हम बात करते हैं उत्प्रेरक की। उत्प्रेरक किसी रासायनिक अभिक्रिया में उपस्थित वह बाह्य पदार्थ जो स्वयं तो अपरिवर्तित रहेगा, रासायनिक अभिक्रिया के अंदर किसी पदार्थ के साथ मेल मिलाप नहीं करेगा, तो स्वयं अपरिवर्तित रहते हुए रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देता है। रासायनिक अभिक्रिया का जो वेग है उसको बदल देता है, उत्प्रेरक कहलाता है और इस प्रक्रिया को उत्प्रेरण कहते हैं। स्वीडन के जेकब बर्जीलियस, जेकब बर्जीलियस नामक रसायनज्ञ ने 1835 ईस्वी में उत्प्रेरक की खोज की थी। कहां के निवासी थे? स्वीडन के निवासी थे दोस्तों। समझ गए? अब देखिए उत्प्रेरक के गुण क्या-क्या होते हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है गुण इसके। उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करते हैं, किंतु उनके स्वयं के द्रव्यमान या रासायनिक संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे कि उत्प्रेरक यहाँ पे हम मान लेते हैं ऑक्सीजन है, इधर ये दो पदार्थ मिल रहे हैं, यहाँ पर ये दो पदार्थ मिल गए, तो ये या तो इस क्रिया को तेज कर देगा या इस क्रिया को धीरे कर देगा, खुद का द्रव्यमान खुद के गुण में कोई परिवर्तन नहीं होने देगा दोस्तों। उत्प्रेरक की अल्प मात्रा ही वेग परिवर्तन के लिए पर्याप्त होती है। उत्प्रेरक की क्रिया विशिष्ट होती है, अर्थात उत्प्रेरक एक क्रिया को ही उत्प्रेरित कर सकता है, सभी अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित नहीं कर सकता। उत्प्रेरक उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र तथा पर प्रतीप अभिक्रिया के वेग को समान रूप से प्रभावित करता है, अतः साम्य शीघ्र स्थापित हो जाता है, किंतु साम्यावस्था प्रभावित नहीं होती। उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को केवल परिवर्तित करते हैं, उन्हें प्रारंभ नहीं कर सकते। यह नहीं है कि कोई अभिक्रिया हो नहीं रही है तो आप उसमें उत्प्रेरक डाल दोगे, नहीं होगी वो। उत्प्रेरक जब अभिक्रिया होने लग जाती है उसके बाद डाला जाता है तो वो उसमें परिवर्तन कर सकती है दोस्तों, उसमें क्या कर सकती है, परिवर्तन कर सकती है। समझ गए? ये उत्प्रेरक के गुण हो गए। अब देखिए उत्प्रेरक होता है चार प्रकार का। उत्प्रेरक कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है। उत्प्रेरकों के प्रकार धनात्मक, ऋणात्मक, स्वतः और जैव। जैव उत्प्रेरक। धनात्मक वे उत्प्रेरक जो रासायनिक अभिक्रिया की गति को बढ़ाते हैं धनात्मक उत्प्रेरक कहलाते हैं। अब देखिए जो भी उत्प्रेरक है ना, एम एन ओ टू, इसको यहां पे लिखना है, तीर के निशान के ऊपर लिखा ना जाता है, ये मैंने साइड में लिख रखा है। टू के सी एल ओ थ्री उत्प्रेरक एम एन ओ टू इसमें मिलाया तो two K C L plus three O two, यानी कि बहुत तीव्र गति से ये प्रक्रिया संपन्न हो गई। ऋणात्मक उत्प्रेरक वे उत्प्रेरक जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को कम कर देते हैं ऋणात्मक उत्प्रेरक कहलाते हैं। एच टू ओ टू का ग्लिसरीन, यानी कि यहां पे उत्प्रेरक आएगा आपका ग्लिसरीन की उपस्थिति में अपघटन कम हो जाता है। उत्प्रेरक ग्लिसरीन मिलाया गया यहाँ पे एच टू ओ टू, तो two H H two O plus O two, इसका बहुत समय के बाद निर्माण होगा। धनात्मक उत्प्रेरक वह उत्प्रेरक होते हैं जो अभिक्रिया को तेज करते थे। ऋणात्मक उत्प्रेरक वो उत्प्रेरक होते हैं जो, जो अभिक्रिया उसके वेग को बहुत कम कर देते हैं। दो प्रकार हो गए। तीसरा प्रकार है स्वतः उत्प्रेरक। जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में बना उत्पाद ही अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, कोई रासायनिक अभिक्रिया में कोई उत्पाद बना है वो अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, तो ऐसे उत्प्रेरक को स्वतः उत्प्रेरक कहते हैं और इस अभिक्रिया को स्वतः उत्प्रेरक। जैसे, जैसे, जैसे मतलब है, तो देखिए C H three C O O C two H five plus H two, ethyl S, ethyl acetate है, जल के साथ हो रही है, तो एसिटिक अम्ल बनाना ये यहाँ पर उत्प्रेरक का कार्य करेगा। तो देखिए एसिटिक अम्ल स्वतः उत्प्रेरक की तरह व्यवहार करता है एवं अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है। जैव उत्प्रेरक वे पदार्थ जो जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की गति को बढ़ाते हैं जैव उत्प्रेरक कहलाते हैं। विभिन्न जैव क्रियाओं में एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। जैसे स्टार्च माल्टेज में बदलता है तो टाइलेन एंड टाइलिन ये उत्प्रेरक का कार्य इसमें करता है, टाइलिन उत्प्रेरक का कार्य इसमें करता है दोस्तों। तो ये चार प्रकार उत्प्रेरक के हो गए। अब दो चीजें, एक तो उत्प्रेरक वर्धक, एक होता है उत्प्रेरक विष। ये क्या होते हैं इनको देखिए। वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में वृद्धि करते हैं उत्प्रेरक वर्धक कहलाते हैं। वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में C O plus two H two C H three O H, C H three O H, यहां पे जो उत्प्रेरक है जेड एन ओ है, इसके अलावा C R two O three है, इसको नीचे इसको ऊपर लिख दो। अभिक्रिया में जेड एन ओ उत्प्रेरक है तथा C R two O three वर्धक है, जो जेड एन ओ की क्रियाशीलता में वृद्धि करते हैं दोस्तों। ये दोनों चीजें आपको लिखनी है। अगला है उत्प्रेरक विष। वे पदार्थ जिनकी उपस्थिति, उपस्थिति से उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में कमी होती है उत्प्रेरक विष कहलाते हैं। H C N, H C N दोस्तों, क्या सही है क्या? नहीं, एच सी एन गलत है यहाँ। यदि इस क्रिया में एच सी एन मिला दिया जाए तो प्लेटिनम उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में कमी आ जाती है। पीटी और लिख लो साथ में, प्लेटिनम की एच सी एन मिलाएंगे तो प्लेटिनम की जो क्रियाशीलता है उसमें कमी आ जाएगी। आ गया समझ में? अब कुछ उत्प्रेरक है, आठ दस उत्प्रेरक बता देता हूं और उनके उपयोग बता देता हूं। ये रहे प्लेटिनीकृत एस्बेस्टोस नाइट्रिक अम्ल निर्माण के ओस्टवाल्ड प्रक्रम में काम में लिया जाता है। निकेल, रेने निकेल हाइड्रोजनीकरण में काम में लिया जाता है। वेनेडियम ऑक्साइड ऑक्सीकरण SO2 से SO3 संपर्क में काम में लिया जाता है। सूक्ष्म विभाजित लोहा NH3 के निर्माण का हेबर प्रक्रम में काम में लिया जाता है। लोहा हाइड्रोकार्बन के फिशर ट्रांस ट्रांप्स संश्लेषण में पीटीआरएच गोज NH3 से HNO3 का उत्पाद बनाया जाता है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड H2SO4 के उत्पादन का सीसा कक्ष प्रक्रम में काम में लेते हैं। गर्म एलुमिना एल्कोहल से ईथर का उत्पादन किया जाता है और क्यूप्रिक क्लोराइड डिकन प्रक्रम से क्लोरीन गैस का उत्पादन किया जाता है। तो कक्षा छः से लेकर कक्षा दस तक की किताबें पढ़ लेना, इससे बार एक भी लाइन मिल जाए तो मेरे को बोल देना। कंप्लीट नोट्स ऐप के माध्यम से उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। बाकी की क्लासें प्लेलिस्ट में जाकर अटेंड कर लें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं और पांच मित्रों तक शेयर जरूर करें। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।